Hey everyone, I am Neha. Welcome to our YouTube channel Exam Topper. So student, आज का हमारा टॉपिक है बदले हुए नाम, और ये मई दो हज़ार इक्कीस तक जो है बदले हुए नाम हैं, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए for S S C G D, U P S I, U P police A S I, N T P C, group D and other competitive exam. So video last तक देखिए आप लोग, और यदि वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जो लोग भी न्यू हैं। टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ, पीडीएफ थोड़ी लेट है, मतलब ये है कि पीडीएफ मैं नहीं डाल पा रही हूँ, लेकिन पीडीएफ आपको मिलेगी ज़रूर। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। गोरखपुर एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो ये महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट जो है ये गोरखपुर एयरपोर्ट का बदला हुआ नाम है। सी ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो ये रख दिया गया है Supreme Court metro station. Option number A हो जाएगा करेक्ट आंसर। ये प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का बदला हुआ नाम है सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन। अगला क्वेश्चन है, किस शहर के गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदलकर बाल ठाकरे के नाम पर रखा गया है? तो ये नागपुर हो जाएगा। देखिए जो गोरेवाड़ा चिड़ियाघर है ये कहाँ है? तो ये नागपुर में है, महाराष्ट्र का एक शहर है नागपुर, वहाँ पर। तो इस चिड़ियाघर का नाम बदलकर जो है बाला ठाकरे के नाम पर रखा गया है, ये याद रख लेना है, बी ऑप्शन। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद का नाम बदलकर क्या किया जाएगा, मतलब बदला जाएगा? तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा option number D, Sambhaji Nagar. Okay, Aurangabad का नाम बदलकर संभाजी नगर किया जाएगा, जो कि महाराष्ट्र की एक सिटी है। नेक्स्ट है, हबीबगंज Railway स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो ये कर दिया गया है अटल जंक्शन। बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे right answer. Okay, Habibganj railway station का बदला हुआ नाम है Atal junction. Next one is Jhansi railway station का नया नाम क्या रखा जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये वाले है ना, जो जाएगा में है ना, जो बताए जा रहे हैं, मतलब इनके नाम बदले नहीं गए हैं, यानी बदल दिए जाएंगे और क्या नाम बदले हुए होंगे। तो महारानी sorry Lakshmi oh my god Jhansi railway station का जो है ब, क्या नाम जो है बदल कर रखा जाएगा? तो वो वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई जो है किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक सरकार ने हावेरी Railway स्टेशन का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया है? तो ये कर दिया है महादेवप्पा मेलाना के नाम पर। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। हावेरी Railway स्टेशन का बदला हुआ नाम जो है वो महादेवप्पा मेलाना के नाम पर है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर कमलन फ्रूट रखने की जो है घोषणा की है? तो ये यहाँ पर हो जाएगा Gujarat. Okay, option number B. अब मैं स्टेट्स के बारे में इसलिए नहीं बता रही हूँ क्योंकि इतनी बार बता चुकी हूँ मैं, मुझे खुद रट गई हैं ये सारी चीज़ें, तो आपको तो रट ही गई होंगी, है ना। तो ड्रैगन फ्रूट, ओके, तो इसका नाम बदलकर जो है कमलन फ्रूट कर दिया गया है, यानी कि जंगली फल। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस मेट्रो का नाम राजा भोज के नाम पर रखने की घोषणा की गई है? तो भोपाल मेट्रो का जो नाम है वो राजा भोज के नाम पर रखने की घोषणा की गई थी। Okay, C option right answer हो जाएगा, भोपाल मेट्रो जो कि एम पी में है। नेक्स्ट है, ट्रेन एटीन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ये रखा गया है वंदे भारत एक्सप्रेस। ये ट्रेन एटीन का बदला हुआ नाम है Vande Bharat express, option number B. Next है, फेसबुक की क्रिप्टो करेंसी लिब्रा से नाम बदलकर क्या हो गया है? देखिए फेसबुक की क्रिप्टो करेंसी का नाम था लिब्रा, अब ये लिब्रा का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो ये कर दिया है डाइम। ये आपको याद रख लेना है। तो अब यदि आगे से क्वेश्चन पूछा जाता है कि फेसबुक की क्रिप्टो करेंसी क्या है, तो आप लिब्रा ना करके डाइम करेंगे वहां पर, ये याद रखना है। नेक्स्ट है, I P L team Kings Eleven Punjab का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो ये कर दिया गया है Punjab Kings, option number A हो जाएगा right answer. Okay, Kings Eleven Punjab का बदला हुआ नाम है पंजाब किंग्स। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो ये कर दिया गया है नर्मदापुरम। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर। होशंगाबाद का बदला हुआ नाम है नर्मदापुरम, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Railway सुरक्षा बल यानी कि आर पी एफ का बदलकर क्या जो है नाम रखा गया है? तो वो है भारतीय Railway सुरक्षा बल सेवा यानी कि R P F S. Okay, option number B हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयरलाइन कंपनी गो एयर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? देखिए ये जो गो एयर है ये एक एयरलाइंस कंपनी है, अब इसका बदला हुआ नाम क्या है? तो बदला हुआ नाम है Go First. Option number B हो जाएगा राइट आंसर। ओके, अगला क्वेश्चन है, विश्व के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा स्टेडियम, जिसका पहले नाम सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर रखा गया था, तो इसका हाल ही में नाम बदलकर क्या कर दिया, किसके नाम पर कर दिया गया है? तो Narendra Modi. Okay, option number A. अगला क्वेश्चन है, अंबाला बस स्टैंड का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया गया है? तो बी ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा right answer, Sushma Swaraj. Okay, Ambala bus stand का जो बदला हुआ नाम है वो सुषमा स्वराज के नाम पर रखा गया है। अगला है बोगी बुल पुल का नाम बदलकर क्या जो है रखा गया है? तो ये रखा गया है अटल सेतु। सी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। बोगी बुल पुल का बदला हुआ नाम है अटल सेतु। ओके, नेक्स्ट है दिल्ली के बाबर रोड का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो ये कर दिया गया है पाँच अगस्त मार्ग। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए पाँच अगस्त आपको याद रखना है, बाबर रोड का नाम कर दिया गया है पाँच अगस्त मार्ग। ओके, अगला है किस शहर के आ, सर्कुलर रोड चौक का नाम बदलकर अटल जी चौक कर दिया गया है? तो ये कर दिया गया है जम्मू। ओके, देखिए जो सर्कुलर सॉरी सर्कुलर रोड चौक है यह है जम्मू में, तो इसका नाम बदलकर अटल जी चौक कर दिया गया है, ये आपको याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन है किस शहर के सिटी चौक का नाम बदलकर भारत माता चौक कर दिया गया है? तो ये जो सिटी चौक है यह है जम्मू में और इसका नाम बदलकर कर दिया गया है भारत माता चौक। तो सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कर्नाटक सरकार ने हुबली Railway स्टेशन का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो ये है श्री सिद्धारूढ़ा स्वामी जी। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। अब हुबली Railway स्टेशन का बदला हुआ नाम है श्री सिद्धारूढ़ा स्वामी जी के नाम पर, डी ऑप्शन है राइट आंसर। अगला है उत्तर प्रदेश के अयोध्या हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो ये कर दिया गया है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। तो देखिए जो यूपी का अयोध्या हवाई अड्डा है अब उसका बदला हुआ नाम है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा। नेक्स्ट है रॉस द्वीप का नाम बदलकर आ, क्या रखा गया है? तो ये रखा गया है नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। सी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। ये रॉस द्वीप का बदला हुआ नाम है, ओके, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पर। नेक्स्ट है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ये रखा गया है बदलाव। ओके, बदलाव जो है रखा गया है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का नाम बदलकर, यानी कि नया नाम है, बहुत बड़ी एक योजना है ये। नेक्स्ट नील द्वीप का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो ये रख दिया गया है अटल द्वीप। सी ऑप्शन यहाँ पर correct answer. Oh my god, sorry, शहीद द्वीप यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नील द्वीप का जो बदला हुआ नाम है वो है शहीद द्वीप। Okay, B option. Next है हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो ये रख दिया गया है स्वराज द्वीप। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। ये हैवलॉक द्वीप का बदला हुआ नाम है स्वराज द्वीप। नेक्स्ट है मानव संसाधन विकास मंत्रालय का बदला हुआ नाम क्या है? ये तो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है।
और ज़्यादातर पूछा जाएगा एग्जाम में, जिसको पहले एम एच आर डी बोला करते थे उसका बदला हुआ नाम, तो ये कर दिया है शिक्षा मंत्रालय, education ministry. Option number A यहाँ पे हो जाएगा right answer. Okay, next question है, प्रवासी भारतीय केंद्र का जो नया नाम है वो किसके नाम पर रखा गया है? तो ये रख दिया गया है सुषमा स्वराज भवन, इसका बदला हुआ नाम है। प्रवासी भारतीय केंद्र का बदला हुआ नाम है सुषमा स्वराज भवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोहतांग सुरंग का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। रोहतांग सुरंग का बदला हुआ नाम है अटल सुरंग। सी ऑप्शन आपको याद रख लेना है। एक क्वेश्चन जिसका आंसर आप सभी को करना होगा कमेंट बॉक्स में, व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो वैसे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर आप सभी को करना है कमेंट बॉक्स में। ओके, चलिए, तो आज की वीडियो यदि आप लोगों को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए वीडियो को और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। और सभी वीडियोस आपको आपके एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए जो है बनाई जाती हैं, यानी कि जो क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आने के चांसेस हैं। सो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब। और मैं आपको नेक्स्ट क्लास में मिलती हूँ, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.